नमस्कार दोस्ते वेल्काम टू नेटिक्षिए तो फ्रेंज आज के इस वीडियो में हम देखेंगे वाइफ़ी स्कान करने का बाद वाइफ़ी नेटोग आपके विंडोस का लैपटाप अथोगा डिस्टॉप में नहीं देख रहे है उसको किस तरह किसे फिक्स करना तो दे सब्सक्राइब करना है और आपको राइट क्लिक करके आपडेट ड्राइबर में क्लिक करना है और आपका पीसीया लापटाप है वो इंटरनेट होना चाहिए इंटरनेट से अब करना है और क्लिक करने का बात आपका जो है ड्राइबर सॉप्टवार जो है ओटमेटिक फाइंड आट कर लेंगे सार्चिंग करेंगे फिर डाउनलोड करके इंस्टॉल कर देंगे तो चलिए देखते है पोसेस को एंड तक और उसके बाद दूसक्वाइबर क्या होता है कि वाइफाई भी दीख रहा होता है बट वाइफाई गानेक नहीं होता है तो वह भी प्रॉब्लम इसी से सॉल्व हो जाएंगे तो चलिए यहाँ पर आपका सिस्टम इंट्रेनेट से कानेट होना चाहिए मैं जैसे की बताया आपको मेरा सिस्टम हुआइफाइ से फिलल भी होगा आटोमेटिकली तो दीखिए अब इंस्टॉलेशन का प्रोसेस शुरू हो गया है तो दीखिए अब सक्सुली जो है ड्राइवर हमाना इंस्टॉल हो गया और इससे हमाना ढर्यागत प्रॉब्लम सँल्फ हो जाएगा तो ड्राइवर को एंसा आपडेट करने के बाद भात्ता दिख़े अनक होता है तो आपको करना का है इक सिस्टम बाद में आपको देखिए प्राब्लम सॉल्फ हो जाएगा आभी दिख रहा है यहां पर वाइफे ने टोक शो कर रहा है तो गाइस इस तरीके से यह वाइफे की एरोर आप कर सकते हो तो गाइस उम्मित करता हूँ यह वीडियो आपको लिए हल्फ रहेगा तो प्लिस वीडियो का लाइक शाय जोरू किजेगा और आने वाला वीडियो का अपटेट अने के लिए हमारे सब्सक्राइब जोरू किजेगा थैंक्यू बेरी मॉच